इंडियन आइडल 12 का ग्रेंड फिनाले हो चुका है और पवंदीप राजन बन गए हैं सीजन 12 के विनर भारत के काफी जनता का ये मानना है कि पवन इस ट्रॉफी को डिजर्व नहीं करते थे बलके अरुनिता इस सीजन की ट्रॉफी डिजर्व करती थी आपकी इस बारे में क्या राय है कॉमें लाजमी बताएं और अगर आप पवंदीप के सपोर्ट में है तो इस वीडियो पर इनके लिए और इंडियन आइडल के लिए एक लाइक तो बनता है आज की इस वीडियो में हम इंडियन आइडल के All Season Winners के बारे में बात करेंगे तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपसे ये रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एन तक जरूर देखिएगा और अगर वीडियो बसंद आए तो इसे लाइक भी कीजेगा इंडियन आइडल सीजन 12 विनर इस सीजन के विनर बन गए है दो वन अनली पवंदीप राजन और पवंदीप राजन को जीतने पर एक करोड रुपे की विनिंग अमाउंट मिली है और साथ ही इने मारूती स्विफ्ट कार भी मिली है और यही नहीं बलकि पवंदीप को टी सीरीज के साथ गाना गाने का कॉंट्रेक्ट भी मिल चुका है इंडियन आइडल सीजन 11 इस सीजन के विनर थे सनी हिंदुस्तानी सनी हिंदुस्तानी भटिंडा पंजाब के रहने वाले हैं और इनकी वाइस का टेक्स्टिया बहुत ज्यादा सिमिलर है नुसरत फते ली खान के साथ जिस वज़ा से वे रातो रात इंडिया के नए सिंगिंग सेंसेशन बन गए थे इंडियन आइडल में रहते हुए इन्होंने इमरान हाश्मी के फिल्म दबॉडी के लिए एक गाना गाया जिसका टाइटल है रोम रोम जो टी सीरीज ने रिलीज किया था अभी सनी लगातार अपने अलबम लाते आ रहे हैं इंडियन आइडल सीजन 10 इस सीजन के विनर थे सल्मान अली इंडियन आइडल के लिए ये सीजन टर्निंग पॉइंट था क्योंकि टी आरपी की लिस्ट में इंडियन आइडल जहां टॉप 20 तक भी नहीं पहुँच पाता था वो इंडियन आइडल सीजन 10 में सीज़े टॉप 5 तक पहुँच गया था जो इंडियन आइडल के लिए एक बहुती बड़ी सकसेस थी इस सीजन में सभी के सभी सिंगल्स बहुती टैलेंटिट थे और शायद ही कभी फ्यूचर में सीजन 10 के जैसा सीजन और भी कोई हो पाएगा सल्मान अली को जितनी शौरत इंडियन आइडल से मिली इससे पहले किसी भी विनर को इतनी ज्यादा शौरत नहीं मिली सल्मान अली तीन बॉलिवूट फिल्मों में गाना गा चुके हैं और इनके कई सिंगिल्स भी आ चुके हैं इंडियन आइडल सीजन 9 विनर इस सीजन के विनर थे एलवी रेवन्थ जो अभी एक प्लेबैक सिंगर है तेलेकू फिल्म इंडशी में बाहु पली ते बिगनिंग का सुपर हिट सॉंग मनोहरी के सिंगर इलवी रेवन्थ ही थे इंडियन आइडल सीजन 6 विनर इस सीजन के विनर बने थे विपल मेता विपल मेता बहुत ही टेलेंटिट सिंगर हैं इन्हें बॉलिवूट में तो काम नहीं मिला इन दोनों सीजन को रिपलेस कर दिया गया था इंडियन आइडल जूनियर सीजन 1 और सीजन 2 से जिसमें जूनियर सीजन 1 की विनर थी अंजना और जूनियर सीजन 2 की विनर थी अनन्या नंदा इन्हें आइडल सीजन 5 इस सीजन के विनर बने थे स्री राम चंद्रा स्री राम ने इंडियन आइडल के विनर बनने के बाद कई बॉलिवूट फिल्मों में गाने गाए और अभी वे इंडिस्ट्री में एक्टिव भी है बल्मा फ्रॉम खिलाडी 786 और सुभानला फ्रॉम ये जवानी है दिवानी ये उनके कुछ सबसे पॉपिलर सॉंग्स हैं इंडियन आइडल सीजन 4 इस सीजन की विनर बनी थी सौरभी दबरना जो इंडियन आइडल की पहली फीमेल विनर भी थी सौरभी का नाम एक वर्ल्ड रिकॉर्ड भी है उल्टा लटक कर 4 मिनट 30 सेकंड तक गाना गाने का जो गिनीज बुक ओफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी शामिल है इंडियन आइडल सीजन 3 विनर इस सीजन के विनर बने थे प्रशान तमंग और वे रहने वाले हैं दरजलिंग वेस्ट बेंगॉल के जब ये इंडियन आइडल में थे तब इनकी पॉपिलरिटी बहुत ज्यादा थी लेकिन आज आज आलम ऐसा है कि बहुत सारे लोगों को इनका नाम तक नहीं पता इंडियन आइडल सीजन 2 विनर इस सीजन के विनर थे संदीप अचारिया ये रहने वाले थे राजस्थान के इंडियन आइडल सीजन 2 का खताब जीतने के बाद इन्हें एक करोड का कॉंट्रेक्ट मिला था सोनी टीवी के और से लेकिन संदीप का म्यूजिक केरियर बहुत ही छोटा रहा क्योंकि सिर्फ 29 साल की उमर में 15 डिसेंबर 2013 कुवे इस दुनिया को छोड़कर चले गए इंडियन आइडल सीजन 1 विनर थे अभी जीत सावन ये रहने वाले हैं मुंबई के और इंडियन आइडल जीतने के बाद अभी जीत रात और रात एक स्टार बन गए थे लोग इनके लिए पागल थे और हो भी क्यों ना आखिर कारवे इंडिया के पहले इंडियन आइडल थे दोस्तों ये थे Indian Idol के season 1 से season 12 तक के सभी singers इन में से आपका favourite season और favourite singer कौन है हमें comments में लाजमीं बताएं और अपने favourite season और singer के लिए इस वीडियो पर एक लाइक बनता है